जय श्री राम। आप सभी को गुड इवनिंग, जबकि मेरे यहाँ मुंबई में है गुड मॉर्निंग। अभी हम सबने मिलकर Ram Leela 2022 के कुछ पार्ट्स देखे, बहुत अच्छे बने हैं, सभी कुछ बहुत अच्छा है, स्क्रिप्ट बहुत अच्छी है, जो एक्टर्स ने जो उसको पोर्ट्रे किया है वो बहुत अच्छा है। हालांकि प्रोफेशनल एक्टर्स नहीं है, लेकिन उनके जितना अच्छा काम किया है इन सभी ने मिलकर, कॉस्ट्यूम्स, प्रोडक्शन वैल्यूज, सभी कुछ बहुत अच्छा है। जिस, जिसने यानी कि लक्ष्मीकांत गर्ग जी और उनकी फैमिली ने, वो सभी इस काम के लिए बहुत बधाई के पात्र हैं। आज यहाँ बहुत से लोग हैं, बहुत से भाई बहन हैं जो जिन्हें यहाँ जगह मिल गई है बैठने की, देखने की, लेकिन बहुत से लोग हैं जो वर्चुअली देख रहे हैं। तो आज इस प्रोग्राम को यहाँ जब ये किया जा रहा है तब उसके Chief Guest आए हैं यहाँ पर, जो ऑनरेबल मेयर हैं Plainsboro New Jersey के, जिनका नाम है मिस्टर पीटर कैंटू। हम सब उनका स्वागत करते हैं। ये प्रोग्राम लक्ष्मीकांत जी और उनकी फैमिली ने, लक्ष्मीकांत गर्ग, उनकी पत्नी रजनी, उनकी बेटी नवमी और दरीसी, इन चारों ने मिलकर इतनी मेहनत से ये प्रोग्राम बनाया है। लेकिन केवल इन चारों की मेहनत से काम नहीं होने वाला था। इनके कितने मित्र हैं जिन्होंने बहुत कोऑर्डिनेशन किया है, बहुत हेल्प की है हर तरह से। वॉलंटियर्स हैं, मोर देन थर्टी वॉलंटियर्स, यस। इन लोगों ने मिलकर, जैसा कि लक्ष्मीकांत जी ने मुझे बताया था कि एक हज़ार घंटे तो इनकी फैमिली ने स्पेंड किए हैं और करीब करीब सेम अमाउंट ऑफ आवर्स यानी कि एक हज़ार घंटे वॉलंटियर्स ने आ, अपने समय में से निकाल कर इस प्रोग्राम में दिए हैं। तो आप सोचिए कि दो हज़ार घंटे का तो समय खर्च हुआ है, जो कॉस्ट खर्च हुई है वो अलग है। और आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं कि ये प्रोग्राम नॉन कमर्शियल है। तो यानी समाज कल्याण के कार्यों में इन सब लोगों ने मिलकर जो ये कार्य किया है उसके लिए वो सभी बधाई के पात्र हैं। लक्ष्मीकांत जी के एक बहुत परम मित्र हैं यतिन टुटेजा, जो उनके फैमिली फ्रेंड हैं। उन्होंने, लक्ष्मीकांत जी का ये कहना है कि उन्होंने हमेशा हर कदम पर, हर समय पर अपने आप को उन्होंने प्रस्तुत कर दिया है। और साथ ही साथ कितने ही जो इनके दोस्त हैं उनके, यानी लक्ष्मीकांत जी के और बाकी सभी लोगों के, उनके पेरेंट्स ने भी समय समय पर बहुत गाइडेंस दी है, बहुत हेल्प की है। कितने ही ऐसे लोग हैं जो इस प्रोग्राम को देखने के लिए यहाँ नहीं आ पाए हैं, वो वर्चुअली घर पर देख रहे हैं, क्योंकि जिस दिन मिस्टर गर्ग ने ये प्रोग्राम अनाउंस किया था उसके कुछ ही घंटों में ये हॉल पूरा बुक कर लिया गया था। जी, सभी लोग आज भी रामायण उतने ही चाव से देखते हैं, उतनी ही श्रद्धा से देखते हैं, उतनी ही भावना से देखते हैं। लक्ष्मीकांत जी के ग्रैंडफादर यानी मास्टर ज्योति स्वरूप गर्ग जी बठिंडा में सन 60 से लेकर और 70 तक भी और उससे भी आगे हमेशा वो रामलीला करते रहे, उसको इवेंट मैनेजमेंट करते रहे उसका, साथ ही साथ उसमें वो म्यूजिक भी देते रहे और साथ ही साथ जो उसकी राइटिंग थी वो भी उन्होंने ही की थी। मिस्टर गर्ग का ये कहना है कि उनकी राइटिंग के कुछ हाथ से लिखे हुए सीन आज तक भी मिस्टर गर्ग के पास है। और जब ये बात निकली है तो आपको एक बात और बता दूं कि मिस्टर गर्ग की जो दो बेटियां हैं, नाओमी और डरीसी, उन्होंने आज की जो स्क्रिप्ट है वो हिंदी में है हालांकि, लेकिन उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके एक बुक पब्लिश की है अमेजोन पर, जिसका नाम है Ram Leela 2022। जी, ये बुक आप लोग ज़रूर पढ़िएगा। इस प्रोग्राम के लिए मिस्टर गर्ग का ये कहना है, उन्होंने जो दो दो अपने जो थॉट्स हैं वो दो लाइनों में मेरे पास भेजे हैं। मैंने पूछा था उनसे, आप ये प्रोग्राम क्यों करना चाहते हैं, क्यों कर रहे हैं? तो उन्होंने बताया कि we are connecting this event to not only spreading diversity in the US but also to reinforce the belief that there will always be a victory of good over evil. Yes, this is Ramayana. यही रामायण है कि अन्याय पर न्याय की जीत, अधर्म पर धर्म की जीत, असत्य पर सत्य की जीत और अनीति पर नीति की जीत। यही रामायण है। मिस्टर गर्ग ने <clears throat> कुछ महीने पहले जब मुझसे बात की थी इस प्रोग्राम में वहां आने के लिए, लेकिन मैं कुछ कारणों की वजह से, कुछ मेरे पर्सनल रीजंस थे जिनकी वजह से मैं वहां नहीं आ पाया। आगे कभी ऐसा मौका मिलेगा तो मैं ज़रूर आप सब लोगों के साथ बैठकर ये रामलीला देखूंगा। अब लास्ट में आ, मैं मिस्टर गर्ग ने एक फरमाइश की है और वो केवल उनकी अपनी फरमाइश नहीं है, वो उनकी और उनके बहुत से दोस्तों की फरमाइश है, हम बहुत से सीनियर्स की फरमाइश है वहाँ पर, जो यहाँ से वहाँ शिफ्ट हो गए हैं या पहले से भी वहाँ थे, और जिन्होंने जब हमारी ये रामायण टेलीकास्ट हुई थी, पहली बार टेलीकास्ट हुई थी, तब भी उन्होंने देखी थी। आज इस बात को आप देखिए 22 साल और करीब करीब 12-13 साल, करीब 35 साल हो गए हैं, लेकिन आज भी वो रामायण सबके दिलों में, सबके दिमागों में जीवित है। आज भी सब लोग उसी श्रद्धा से उसे देखते हैं। जब कभी रामायण टेलीविज़न पर शुरू हो जाती है तो जब तक एपिसोड ख़त्म नहीं हो जाता कोई उठने को तैयार नहीं होता। तो मिस्टर गर्ग ने एक फरमाइश की है कि मैं रामायण का कोई डायलॉग आप सबको, आप सबके सामने प्रेजेंट करूं। मुझे लगता है क्योंकि मिस्टर गर्ग खुद इसमें रावण का रोल प्ले कर रहे हैं इस रामलीला में, तो क्यों ना एक ऐसा संवाद आपको सुनाया जाए जो राम और रावण के बीच में था। I think this will be very appropriate for this occasion. तो लीजिए, आप सबके सामने एक संवाद है जो भगवान राम और महाराज रावण के बीच हुआ था उनके युद्ध के समय, वो मैं आप सबके सामने रख रहा हूं। I hope you will enjoy. वाह रावण वाह, भगवान शिव के त्रिशूल की भांति प्रचंड वायुपुत्र हनुमान की मुष्टिका का प्रहार तुमने सह लिया। तुम सचमुच परम शक्तिशाली हो, परंतु कितने दुख की बात है कि तुमने अपनी ये शक्ति अधर्म के कार्यों में लगा दी और इस दुर्दशा को पहुंच गए। रावण, भक्त और ज्ञानी में अंतर होता है। भक्त चाहे मूर्ख हो, परंतु हृदय का सच्चा और मन का सरल होता है। परंतु ज्ञानी तुम जैसा दुष्ट भी हो सकता है, जिसे स्वर्ण लंका के राज सिंहासन पर बैठकर भी जीवन की अपूर्णता का कांटा चुभ रहा है। तुम्हारे जीवन में इस समय अशांति, चिंता और तड़प के अतिरिक्त और कुछ नहीं है। तुम्हारे जैसे हर दुराचारी को एक समय इस बात का आभास हो जाता है कि उसका अंत समय निकट आ गया है, और तब वह एक घायल सांप की भांति अपनी सुरक्षा की बिल ढूंढता फिरता है, लेकिन उसे कहीं सुरक्षा नहीं मिलती। वही अवस्था इस समय तुम्हारी है। तुम्हारे पाप कर्मों के विष के प्रभाव ने तुम्हारे मन की शांति को जला दिया है, और तुम और तुम उस पाप के विषैले कांटे की चुभन को छुपाने के लिए ऊंची ऊंची आवाज में बड़ी बड़ी डींगे मार रहे हो, जिन्हें तुम्हारा अपना मन भी सच नहीं मानता। इसी का नाम है दुर्दशा। रावण, युद्ध जीतने के लिए अस्त्र शस्त्रों की गिनती और पार्श्विक बल की आवश्यकता नहीं होती। युद्ध जीतने के लिए आवश्यकता होती है धर्म और आध्यात्मिक शक्ति की। तुमने एक समय लक्ष्मण से कहा था कि हमारे यहां कोई नीति, कोई धर्म नहीं होता, परंतु हमारे यहां युद्ध का भी एक धर्म होता है कि हम निहत्थे शस्त्रहीन शत्रु पर कभी वार नहीं करते। यह है रघुवंशियों की वीरता। अब जाओ, कल फिर शस्त्र लेकर आना। महाराज रावण चले गए और अगले दिन जब फिर उनका युद्ध भगवान श्री राम से हुआ तो जो हुआ वो हम सब जानते हैं। जो मैंने पहले भी आपसे कहा था कि अनीति पर नीति की विजय हुई, अन्याय पर न्याय की विजय हुई, अधर्म पर धर्म की विजय हुई और असत्य पर सत्य की विजय हुई। जय श्री राम। और अब आखिर में मैं मेरी बिटिया सोनिका, जो इस समय आप सबके बीच बैठी है, मैं उसे हाय कहना चाहता हूं। हाय सोनिका, कैसी हो तुम? I am sure you must be doing well. Please take care of yourself. आप सबके लिए भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सब अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार।